Hello everyone, welcome to my channel CAIIB WITH ASHOK. Friends, आज हम ABM के MODULE A में CHAPTER NUMBER 7 पढ़ेंगे। तो ये चैप्टर है फ्रेंड्स आपका इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बारे में और इसका PART II हम पढ़ने जा रहे हैं। तो इस लेक्चर में फ्रेंड्स हम देखने वाले हैं what economic transformation has happened in real sector due to various government policies and reforms. तो गवर्नमेंट ने जो डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज लाई हैं, जो भी रिफॉर्म्स लाए हैं, उनकी वजह से क्या इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, किस सेक्टर में, रियल सेक्टर में, उसके बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। ओके, तो इस चैप्टर में इन्होंने जो जितने भी सेक्टर्स हैं फ्रेंड्स उसको बेसिकली जो है इन्होंने रियल सेक्टर और फाइनेंस सेक्टर में बांटा हुआ है। ठीक है, तो फाइनेंस सेक्टर के अलावा बाकी सारी चीज़ें रियल सेक्टर में इन्होंने ली हुई है। तो economic transformation in real sector अगर हम बात करें, the real sector policy measures mainly focused on manufacturing sector in early stage of reform process. तो जब रिफॉर्म प्रोसेस स्टार्ट हुई, चीज़ों को ठीक करने की कोशिश शुरुआत हुई, जब उस स्टेज पे सबसे पहले जिसे फोकस किया गया वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर था, यानी चीज़ों को प्रोड्यूस करने वाला ना, एमएसएमई जो होती है एक तरीके से मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो थी उस पर फोकस किया गया। क्या क्या चेंजेज लाए गए हैं, deregulation of industry by way of eliminating licensing requirement. तो पहले लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा थी, लाइसेंस लेना ही पड़ता था, उसके बाद ही आप काम कोई शुरू कर सकते थे, उसको एलिमिनेट किया गया। स्टार्टिंग के दौर में ज़्यादा हालात ख़राब थे, अभी आपको लग रहा होगा कि लाइसेंस तो अभी भी लेना पड़ता है, यस, लेकिन अब ईजी है। पहले लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट मतलब एक तरीके से गुंडा राज वाली स्थिति हो रखी थी कि मैं आपको लाइसेंस मिलना ही नहीं था बिना पैसा खर्चा किए हुए। ओवरहॉलिंग ऑफ पब्लिक इंटरप्राइजेज, जो पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज थी उनकी ओवरहॉलिंग की गई, उनको चुस्त दुरुस्त किया गया, चीज़ें चेंजेस किए गए। Enhanced role of private sector, यानी प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा दिया गया, प्राइवेट सेक्टर को वैल्यू ज़्यादा दी गई। Evolution of M R T P act, तो एम, एम आर टी पी जो एक्ट था उसको एबॉलिश किया गया। एम आर टी पी एक्ट आपका है, इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, monopolistic and restrictive trade practices. ठीक है, इसके बारे में अभी हम देख लेंगे M R T P act के बारे में, फिलहाल फुल फॉर्म देख लीजिए आप, monopolistic and restrictive trade practice. तो M R T, T P act को एबॉलिश किया गया। Automatic approval route for foreign investment, जो विदेशी इन्वेस्टमेंट है उसका ऑटोमेटिक अप्रूवल किया जाए, ऐसा ना हो कि कोई अथॉरिटी रखी जाए जो कि देखे और सब कुछ जांचने के बाद उसे अप्रूव करे, ऑटोमेटिक ही अप्रूव हो रहा है, यानी कि F D I foreign direct investment हमारे देश में आना शुरू हो जाए। Elimination of quantitative import restrictions, कितनी चीज़ें हम इंपोर्ट कर सकते हैं उसमें रिस्ट्रिक्शंस थी कि जैसे एक हज़ार कार से ज़्यादा आप इंपोर्ट नहीं कर सकते, तो इस तरीके के जो क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस थे उसको भी जो है हटाया गया, एलिमिनेट किया गया। Reduction in tariff rates created, ठीक है, जो टैरिफ रेट था उसको भी घटाया गया। टैरिफ रेट एक तरीके समझ लीजिए, जब भी कोई चीज़ आप इंपोर्ट करके लाते हो तो उस, उस पर कस्टम ड्यूटी और ये सारी चीज़ें जो लगती हैं, जो भी आपको पैसा पे करना पड़ता है वो टैरिफ रेट्स में आ जाते हैं, तो उसमें भी घटाव किया गया सरकार की तरफ से, जिनकी वजह से एक अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट हुआ, created a conducive environment to gear up the industry to face growing domestic as well as external competition to which it was exposed by reform process. ठीक है, तो इन सभी जो इतने टास्क हुए हैं, जैसे लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट को कम किया गया या ख़त्म किया गया, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज को ओवरहाल किया गया, प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा वैल्यू दी गई, एमआरटीपी एक्ट को एबॉलिश किया गया, एफडीआई अब जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है सीधे ऑटोमेटिक अप्रूवल की तरफ चला गया। जो इंपोर्ट पर रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई थी, क्वांटिटी कितनी अमाउंट में आप इंपोर्ट कर सकते हैं, कितना कॉटन इम्प्रूव इंपोर्ट किया जा सकता है, कितनी लिकर इंपोर्ट की जा सकती है, ये सारे जो लिमिटेशन थे उनको रिड्यूस मतलब जो है एलिमिनेट कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। साथ ही साथ टैरिफ रेट जो थे उनको भी घटाया गया। तो इन इन सभी जो रिफॉर्म्स थे उनकी वजह से क्या हुआ, एक अच्छा इन्वायरमेंट हमारे देश में इंडस्ट्री के लिए क्रिएट हुआ और हमारी इंडस्ट्री जो थी वो तैयार हुई, ग्रो हुई, है ना, और गियर अप किया उन्होंने, मतलब अपने आप को मजबूत बनाया ताकि वो जो अपने देश में और विदेशों में जो कंपटीशन था, क्योंकि अब सीधी सी बात है, जैसे एक एग्जांपल के तौर पर अगर आप देखो तो पहले जैसे नेट इंटरनेट में या फिर नेटवर्क में आपके पास बीएसएनएल होता था ना शुरुआत में, फिर उसके बाद में वोडाफोन, आइडिया, देन जियो वगैरह सारे और सारे आए, एयरटेल आया, है ना। तो क्या हुआ फिर बीएसएनएल को कंपटीशन मिलना शुरू हो गया ना, तो ये लोकल स्तर पर था। उसी तरीके से जब वोडाफोन वगैरह आए तो इंटरनेशनल लेवल पर भी इनको जो है कंपटीशन फेस करना शुरू करना पड़ा। तो वही बोल रहा है कि जो इंडस्ट्री थी हमारी वो जो है क्या कर रही थी, एक्सटर्नल लेवल पर कंपटीशन फेल कर रही फेस कर रही थी, साथ ही साथ डोमेस्टिक स्तर पर भी कंपटीशन फेस कर रही थी। और ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि अब हमारी इंडस्ट्री जो है ये रिफॉर्म जो हुए थे उसकी वजह से अब हम देश में भी अच्छा व्यापार कर पा रहे थे और विदेश में भी अच्छा व्यापार कर पा रहे थे, जिसकी वजह से हम ये सारी चीज़ें फेस करना शुरू कर दिए थे। तो इसमें मैंने बताया आपको evolution of MRTP act. तो एमआरटीपी एक्ट क्या था थोड़ा सा देख लेते हैं दो लाइन में। Monopolistic and restrictive trade practices MRTP act 1969 में आया था। इसका मतलब ये है, it was enacted to ensure that operation of economic system does not result in concentration of economic power in hands of few to prohibit monopolistic and restrictive trade practices. तो इस एक्ट का टारगेट ये था फ्रेंड्स कि जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हो रही हैं उसकी वजह से ऐसा ना हो कि जो पावर है, इकोनॉमिक पावर है, कुछ लोगों के हाथों में चली जाए, उसका कंसंट्रेशन कुछ लोगों के हाथों में चला जाए। तो कुल मिलाकर के मोनोपॉली ना हो पाए किसी की, किसी एक व्यक्ति का मोनोपॉली, उसका इकलौता राज ना हो जाए और रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस ना रहें, उसी चीज़ के लिए इसको एबॉलिश कर दिया गया है। पहले ये एक्ट लाया गया था कि ताकि किसी का एक, एक व्यक्ति का पूरा का पूरा अधिकार ना हो जाए, पावर का कंसंट्रेशन, इकोनॉमिक पावर का कंसंट्रेशन कुछ लोगों के हाथ में ना हो, उसके लिए 1969 में एक्ट लाया गया था, लेकिन बाद में इसको एबॉलिश करना पड़ गया है। और अभी आप देखोगे तो केवल कुछ ही हाथ हैं जिनके वाकई जो है हम कह सकते हैं कि बिजनेस उन्हीं लोगों के हाथों में चल रहा है, लेकिन उस समय ये एक्ट लाया गया था, ठीक है। उसके बाद में another area where reforms came about at later stage, बाद में मतलब जो है रिफॉर्म हुआ लेकिन आया वहाँ पर, वो क्या था, de reservation of large number of items that were earlier meant to be produced exclusively in small scale sector. तो पहले क्या होता था, कुछ आइटम्स ऐसे थे जिनको केवल जो है स्मॉल स्केल सेक्टर यानी कि छोटी इंडस्ट्री के द्वारा ही प्रोड्यूस किया जाना था, ओके। लेकिन मतलब ऐसी वो लगा हुआ था, रिस्ट्रिक्शन लगी हुई थी। जैसे फॉर एग्जांपल कोई छोटा मोटा अगर टॉय है तो उसको केवल जो है छोटे मोटे टॉय को एक छोटी इंडस्ट्री में ही प्रोड्यूस किया जाना है, बड़े लेवल की कोई कंपनी उसे नहीं बना सकती थी। तो इसका भी डीरेगुलेशन किया गया, यानी कि जो है अब कोई भी इंडस्ट्री बना सकती है, चाहे छोटे स्केल की इंडस्ट्री हो चाहे बड़े स्केल की इंडस्ट्री, उससे मतलब नहीं है, किसी भी प्रोडक्ट को किसी भी लेवल की इंडस्ट्री बना सकती। तो एक यहाँ पर भी बेनिफिट हुआ। Measures were further supplemented with liberalisation of foreign direct investment, not only in terms of scope and proportion of foreign ownership but also with regard to the procedural detail. उसके अलावा क्या आसानी लाई गई, जो विदेशी इन्वेस्टमेंट था, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट था, उसमें भी चेंजेज लाए गए, उनका स्कोप बढ़ाया गया। यानी जैसे पहले इंश्योरेंस में नहीं अलाउ करते थे हम, आ, आर्मी में नहीं आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, ओके, उसी तरीके से बैंकिंग इंडस्ट्री में नहीं इन्वेस्ट करते, इस तरीके का रिस्ट्रिक्शन जो था तो उस स्कोप को बढ़ाया गया। कितना प्रोपोर्शन में, जैसे पहले ये था मान लीजिए कि पंद्रह परसेंट से ज़्यादा एफ डी आई नहीं अलाउ की जा सकती है किसी पर्टिकुलर सेक्टर में, उसको बढ़ा करके अब जो है फिफ्टी परसेंट तक लाया गया है। तो ये चेंजेज किए गए हैं। साथ ही साथ में प्रोसीजरल चेंजेज भी लाए गए हैं एफ डी आई में। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो उसके प्रोसीजरल तरीके में भी चेंज लाया गया है। स्कोप भी बढ़ाया गया कि अब ज़्यादा इंडस्ट्री कवर कर सकते हैं, ज़्यादा अमाउंट में इन्वेस्ट किया जा सकता है विदेशियों के द्वारा। ये सारे जो है चेंजेज लाए गए हैं, ओके। अब इसका क्या असर हुआ, इतने सारे रिफॉर्म करने का फ़ायदा हुआ। Industry responded to reform by undertaking massive restructuring of its operation by upgrading their technology, expanding to more efficient scale of production, resorting to merger and acquisition both within and outside the country and reinforcing refocusing their activity to the core competence. तो इंडस्ट्री ने क्या किया, मतलब चूँकि क्या हुआ, एफ डी आई किया जा सकता है, लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट कम हो गई है, प्राइवेट सेक्टर को वैल्यू दी जाने लगी, तो इसकी वजह से इंडस्ट्री ने थोड़ा बहुत जो है अपने आप को अपग्रेड करने की कोशिश की। देखिए विदेशों से पैसा आना शुरू हो गया, लोग ज़्यादा इन्वेस्ट करना शुरू किया, तो उसका असर ये हुआ कि अब, अब अगर जो इंडस्ट्री थी उसके पास में पैसा था तो उसने अपनी टेक्नोलॉजी को अपग्रेड किया। जहां आप पहले टू जी यूज़ करते थे वहाँ अब आप फोर जी यूज़ कर रहे हैं, या फिर जो पुरानी मशीनें आप यूज़ कर रहे हैं तो उसकी जगह लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मशीनें यूज़ कर रहे हैं, तो आपने अपने टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन किए। जैसे बैंकिंग इंडस्ट्री की बात करें, पहले मैनुअली हम कागज़ कलम पर सारा हिसाब लेजर जर्नल वगैरह बनाया करते थे, अभी सारा कुछ सी बी एस पर आ गया है। तो इस तरीके से मतलब टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन हुआ है। मोर मतलब जो है expanding to more efficient scale of production, अब प्रोडक्शन बढ़ाया गया। पहले दिन भर में मान लीजिए अगर ब्लैंकेट जो है कोई कंपनी सौ बनाती थी, अब उसने अपनी कैपेसिटी बढ़ा करके एक हज़ार कर ली है, दस हज़ार कर ली है। क्यों? क्योंकि अब जो ऑटोमेशन आया हुआ है एक तरीके से कहिए, असेंबली लाइन का कॉन्सेप्ट आया है, जैसे कार जो बनती है असेंबली लाइन में बनती है ना, सारा एक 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 मशीन एक एक पार्ट जोड़ती जाती है और कार बनती हुई चली जाती है। तो ये सारी चीज़ें लाई गई, टेक्नोलॉजी लेटेस्ट लाई गई, विदेशी टेक्नोलॉजी को अपनाया गया, जिनका ये हमें फ़ायदा हुआ। और उसके अलावा मर्जर और एक्विजिशन भी शुरू हुए, चाहे हमारे देश की कोई कंपनी है उनको मर्ज किया गया, उनको दूसरे कंपनियों ने एक्वायर किया, या विदेशों की भी दूसरे देशों की कंपनियों को भी हमारे देश की कंपनियों ने खरीदा, अपने आप में मिलाया, okay. And reinforcing their activities to core competence, और अपनी मतलब जो जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको, जो उनकी कोर एक्टिविटीज़ है उन पर उन्होंने ज़्यादा फोकस किया। जैसे होता क्या है, कोई भी एक कंपनी होती है तो वो पहले किसी एक प्रोडक्ट को लेकर के आती है, ठीक है, फिर वो धीरे धीरे एक्सपेंड करती है। कहने का मतलब ये हुआ, जैसे एक एग्जांपल के तौर पर हम देखें, आप टाटा का ही एग्जांपल ले लीजिए। अब मुझे नहीं पता है शुरुआत में क्या रहा होगा, लेकिन हम मान लेते हैं कि सबसे पहले टाटा कार्स लेकर आई होगी। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं टाटा सबसे पहले कार्स लेकर आई, लेकिन धीरे धीरे टाटा ने, या मेरे ख्याल सबसे पहले टाटा जो है वो जो जमशेदपुर वाला प्लांट वगैरह लगा था, भिलई प्लांट वगैरह जो लगे थे, उसमें उसने इन्वेस्ट किया था। और धीरे धीरे ये और भी सेक्टर्स में गए हुए, कार बनाना शुरू किया, टाटा साल्ट आना शुरू हुआ, एसी बनाना शुरू किया, बैटरीज वगैरह बनानी शुरू किया। तो मतलब कहने का यही है कि जो उनका कोर कॉम्पिटेंस है उस पर रीफोकस करने की कोशिश की, जो असली काम है आपका उस पर जोर दीजिए। जैसे अभी एक एग्जांपल के लिए मान लीजिए मैं करंटली CAIIB पढ़ा रहा हूँ, है ना, साथ ही साथ में मैं BANK PROMOTION का भी पढ़ाता हूँ और हो सकता है कि गोइंग फॉरवर्ड जो है जीआईबी के भी वीडियोज आने शुरू हो जाएँ। तो जो मेरा कोर कॉम्पिटेंस है वो CAIIB है, लेकिन साथ ही साथ में मैं अदर प्रोडक्ट्स पर भी ध्यान दे रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या हुआ कि रीफोकस करने की जरूरत थी, जो मेरी कोर कॉम्पिटेंस है उस पर ज़्यादा जोर देने की आवश्यकता महसूस हुई फ्रेंड्स। ओके, तो ये सारी चीज़ें निकल करके आई जब, जब रिफॉर्म हुआ। Okay, while manufacturing become more competitive and efficient, major impact occur with respect to service sector. अब ये कह रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग जो है इसकी इन सभी चीज़ों की वजह से मैन्युफैक्चरिंग अब जो है पहले से ज़्यादा कॉम्पिटिटिव, यानी कि अब किफ़ायती प्राइस में हम जो है कोई सत्रह रुपये दस पैसे में बेच रहा है, हम सत्रह रुपये पाँच पैसे में बेच रहे हैं, मतलब इस तरीके के लेवल कॉम्पिटिटिव हम हुए, इफिशियंट हुए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हमने करना शुरू किया। बट सबसे ज़्यादा जो असर पड़ा है इन सारे रिफॉर्म्स का वो सर्विस सेक्टर पर पड़ा है। हमारे देश की जो सर्विस इंडस्ट्री है उसने बहुत ज़्यादा बूम कर लिया इस वजह से। ओके, तो फ्रेंड्स ये हो गया, हमने देखा इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन। अगर रियल सेक्टर की हम बात करें तो रियल सेक्टर की जो पॉलिसी थी उसने शुरुआत में किस पर फोकस किया, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर फोकस किया शुरुआती दौर में। ओके, इसमें क्या-क्या चीज़ें की गई, जैसे लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट को एलिमिनेट कर दिया गया, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज को ओवरहॉलिंग की गई, प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा वैल्यू दी गई, एमआरटीपी एक्ट को एबॉलिश यानी ख़त्म कर दिया गया, एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का ऑटोमेटिक अप्रूवल किया जाने लगा, जो इंपोर्ट पर रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई थी उसको कि, कि, इतने अमाउंट ही मंगवा सकते हैं उसको रिड्यू एलिमिनेट कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। टैरिफ रेट को सरकार जो पैसा वसूलती उसको भी घटाया गया। ओके, इन सभी की वजह से क्या हुआ कि हमारी जो इंडस्ट्री थी वो तैयार हुई, अब वो विदेशों में और अपने देश में कंपटीशन करने के लिए तैयार हो गई थी और ये रिफॉर्म प्रोसेस का ही नतीजा था। हमने कहा कि एमआरटीपी एक्ट को एबॉलिश कर दिया गया, तो एमआरटीपी एक्ट क्या था, monopolistic and restrictive trade practice act था, फुल फॉर्म याद रखिएगा, 1969 में आया हुआ था, ठीक है, ईयर मत याद रखिए लेकिन फुल फॉर्म जरूर याद रखिए। ये किस लिए था, इसकी कोशिश ये थी कि इकोनॉमिक पावर की वजह से किसी लोग कुछ, कुछ गिने चुने लोगों के हाथों में पावर ना चली जाए, इकोनॉमिक एक्टिविटी का ऐसा ना हो कि कुछ गिने चुने लोगों के पावर, हाथों में ही सारी शक्तियाँ चली जाए, तो इसी को रोकने के लिए, मोनोपोली ना हो किसी के, तो इसी को रोकने के लिए ये एक्ट लाया गया था। उसके बाद में बाद में रिफॉर्म जो आया वो, वो किस में आया कि जो पहले ये था कि स्मॉल सेक्टर, अ, कुछ प्रोडक्ट ऐसे थे जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में ही बनाए जा सकते, छोटी इंडस्ट्रियों में, घरेलू उद्योगों में बनाए जा सकते थे, उसको एबॉलिश करके ये कहा गया, यानी डिरेगुलेट किया गया कि अब किसी भी छोटी इंडस्ट्री चाहे बड़ी इंडस्ट्री है, किसी भी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर कर सकती है। उसके बाद में जो हमारा एफडीआई था, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, उसमें भी चेंजेज लाए गए। अब उसका स्कोप बढ़ाया गया और बहुत सारी इंडस्ट्री में अब एफडीआई की जा सकती थी, उसका प्रोपोर्शन बढ़ाया गया, जहां 15% था उसको 25%, 30%, 40% तक अलाउ किया गया कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ सकता है। और साथ ही साथ में प्रोसीजर में भी चेंजेज लाए गए, अब इसे कॉम्प्लिकेट ना रख करके सिंप्लीफाई किया गया। ओके, अब इन सभी रिफॉर्म्स का फ़ायदा क्या हुआ कि जो जितनी भी इंडस्ट्री थी उन्होंने क्या किया, अपने टेक्नोलॉजी को अपग्रेड किया। उसके बाद में उन्होंने प्रोडक्शन का अपना स्केल बढ़ाया, इफिशियंसी बढ़ाई और ज़्यादा प्रोडक्शन शुरू किया। उसके अलावा मर्जर और एक्विजिशन शुरू किए, अपने देश में भी दूसरी कंपनियों को एक्वायर किया, विदेशों में भी जाकर के कंपनियों को एक्वायर किया गया है। ओके, और साथ ही साथ में जो इनकी कोर कॉम्पिटेंसी, जो मेन एक्टिविटी थी, उस पर इन्होंने रीफोकस किया, दोबारा ध्यान दिया। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री नो डाउट इतने सारे चेंजेस का असर हुआ कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री अब पहले से ज़्यादा कॉम्पिटिटिव और एफिशिएंट अच्छी हो गई थी, लेकिन सबसे ज़्यादा असर जिस बात पर पड़ा है वो है आपका सर्विस सेक्टर पर सबसे ज़्यादा असर आया हुआ है। Entry of private sector and foreign direct investment that introduce competition and state of art technology what sea changes in the service sector. अब ये कह रहे हैं कि जो प्राइवेट सेक्टर की एंट्री हुई, प्राइवेट सेक्टर को हमने ज़्यादा वैल्यू दी, साथ ही साथ एफडीआई जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जो विदेशी धन आया हमारे देश में इन्वेस्ट हुआ, उसकी वजह से क्या हुआ कि मतलब जो है कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया और जिसकी वजह से मतलब एक समुद्र लेवल मतलब सी चेंज है, मतलब पूरा जितना समुद्र चेंज होता है उतने तरीके के उतना उतने लेवल का चेंज हो गया, सी चेंज जो है महसूस किया गया सर्विस सेक्टर। मतलब जहां हम सर्विस इंडस्ट्री में कुछ नहीं थे वहीं पर हम सर्विस इंडस्ट्री में बहुत कुछ जो है हो चुके थे। ओके, फॉर इंस्टेंस एग्जांपल के लिए अगर देखें, there was a time when telephone was luxury and customer had to queue up for years to get connection, now it is available on demand. देखिए एक समय था जब टेलीफोन एक लग्जरी हुआ करती थी, अगर किसी के पास टेलीफोन है, स्मार्टफोन भी एक समय में लग्जरी हुआ करता था, जिसका स्मार्टफोन होता था he was suppose to be a good मतलब गुड अर्निंग पर्सन, है ना। लेकिन मतलब कस्टमर को लाइन में लगना पड़ता था कई साल कनेक्शन लेने के इंतजार में, बीएसएनएल वाले जब आपको ऑफर करेंगे। लेकिन अब क्या है, ये डिमांड पर अवेलेबल है, आपने फ़ोन किया तो शायद आपको तुरंत ही घर पर भी अवेलेबल करवा देंगे। Okay, mobile phones have reach the lowest rung of society and have played a key role in integrating the far flung area of the mainstream. अब हुआ क्या, मोबाइल फ़ोन भी जो है छोट मतलब छोटे तबके के लोगों तक पहुंच चुका है, सोसाइटी के छोटे तबके के लोगों तक पहुंच चुका है, और ये जो मेन स्ट्रीम से जुड़ा हुआ नहीं था जो एरिया, उनको भी जो है इसने इंटीग्रेट किया हुआ है। जैसे न्यूज़ वगैरह अगर देखा जाए तो पहले शुरुआत के समय में देखें तो केवल रेडियो चलाए जाते थे, रेडियो चलाया हुआ है आपने, शाम को सात बजे न्यूज़ टेलीकास्ट हो रही है। लेकिन अभी चूँकि मोबाइल टेक्नोलॉजी आ गई तो न्यूज़ की अपडेट जो है जहाँ पर भी नेटवर्क है और लोग मोबाइल एक्सेस कर पा रहे हैं, वो मेन स्ट्रीम से जुड़े हुए हैं, उनको हर बात की खबर हो रही है कि हमारे देश में कहाँ पर क्या घट रहा है। ओके, What is happening, क्या घट रहा है, ये होता है ना। The boom in information technology, साथ ही साथ में जो सर्विस इंडस्ट्री थी फ्रेंड्स उसमें भी हमने सबसे ज़्यादा जो बूम किया है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में किया है, आईटी सेक्टर में। तो boom in information technology, IT, information technology and enabled service, ITES, ध्यान रखेंगे आईटी तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गया और आईटीईएस क्या है friends, information technology and enabled services, okay. Services sector essentially led to an era of service led growth as India emerge to be global hub for BPO KPO services in the world, ठीक है। तो आईटी जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी थी या ITES I information technology enabled services जो थी, इस सेक्टर जो है बहुत ज़्यादा ग्रो किया, ओके। एक ऐसी युग को लेकर के आया, सर्विस लेड ग्रोथ हुई हमारे देश में, है ना। सर्विस को बहुत ज़्यादा बढ़ावा किया क्योंकि हम एक ग्लोबल हब बन करके उभरे हैं बीपीओ और केपीओ सर्विसेज में दुनिया के लिए। बीपीओ क्या होता है फ्रेंड्स, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, और केपीओ क्या होता है, नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग। देखिए बीपीओ की जॉब होती है, लोग कहते हैं नहीं कॉल सेंटर पर जो काम करते हैं वो बीपीओ में काम करते हैं। होता क्या है इसमें कि आपको क्लाइंट की लिस्ट दे दी जाती है, उनके फ़ोन नंबर दिए जाते हैं, फिर उनको फ़ोन करके आपको अपना प्रोडक्ट के बारे में बताना होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए जैसे मैं ही अपने पास में तीन चार आ, मतलब जो है एम्प्लॉई को रखता हूँ और उनको जो है बोलता हूँ कि आपको कॉल करें कि आप जो है हमारा प्रोडक्ट परचेज कर लीजिए, CAIIB का फुल कोर्स परचेज कर लीजिए, ABM का फुल कोर्स परचेज कर लीजिए। तो इस तरीके का बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग ये हो गई। आउटसोर्सिंग क्यों कह रहे हैं, क्योंकि मैं इस कंपनी का मालिक हूँ मान लेते हैं, तो मैं खुद नहीं वो काम कर रहा हूँ, मैं किसी और से करवा रहा हूँ। अब ये उतना सेंस नहीं बनाएगा, लेकिन अब आप सोचिए कोई अमेरिकन कंपनी है, फॉर एग्जांपल एक अमेरिका की कंपनी है, वो अपने अमेरिकी क्लाइंट्स को जो है मतलब जो उनके क्लाइंट्स हैं उनको चाहती है कि कोई कॉल करके बताए कि हमारा ये सर्विसेज अभी अवेलेबल हैं। तो अमेरिका क्या करेगा, उसने इंडिया में अपना एक जो है बीपीओ वाले को पकड़ा, एक बीपीओ कंपनी को पकड़ा कि आप जो है हमारे क्लाइंट्स को कॉल करिए, ये रही लिस्ट और ये रहा हमारा प्रोडक्ट, तो ये इनको कॉल करेंगे, ठीक है। तो ये बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग हुई, अमेरिका की कंपनी ने अपने बिजनेस को आउटसोर्स कर दिया। अब ये बीपीओ वाले की जिम्मेदारी हो गई कि इनके क्लाइंट को काम मतलब फ़ोन करके डिटेल में बताना। तो ये होता है फ्रेंड्स आउटसोर्सिंग का मतलब, मतलब आप खुद ना करके किसी दूसरे देश के लोगों से काम करवा लें। और उसी जगह बिजनेस की जगह पे अगर यही जो फ़ोन कॉल्स जा रही वो नॉलेज पर्पज़ के काम में यूज हो रही तो वो नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग केपीओ कहला जाता है। जैसे कोचिंग हो गए, उनके अगर उनके पर्पज़ से अगर कॉल जा रही तो उसे नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग कहते हैं, या फिर ऐसी कॉल जा रही है जिसमें नॉलेज को जो है डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश जा रही है तो नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग कहते हैं, बाकी अदर को बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग कहते हैं। तो मतलब हुआ क्या है कि आईटी टेक्नो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में हमने काफ़ी अच्छा बूम किया, इन्फोसिस, टेक महिंद्रा, एचसीएल है ना, और टीसीएस वगैरह, ये सारी बड़ी बड़ी जो कंपनीज हैं वो इन्हीं सभी चीज़ों का असर है कि हमारी आईटी और आईटी इनेबल, इवन अगर आप देखो तो जितने भी सीईओ जो हैं, मतलब हमारे समय इस समय गूगल के हो गए, इन्फोसिस के हो गए, इन सब के लगभग जो है माइक्रोसॉफ्ट के हो गए, आप देखिए, है ना। तो ये सभी जो है इवन अभी रिसेंट में ट्विटर के भी जो सीईओ हैं करंट टाइम पे, है ना, वो सभी इंडियंस ही हैं। तो ये इसीलिए हो पाया क्योंकि हम वाकई मतलब और सारे सेक्टर्स की बजाय अगर हम आईटी की बात करें तो हम बहुत ज़्यादा ग्रो कर चुके हैं। और इसका कारण क्या है, ऐसा क्यों हुआ, उसके पीछे भी एक कारण है, वो भी अभी हम देख लेते हैं। This shift in pattern of offshoring services of India was mainly due to inherent advantage of Indian IT ITES sector. अब ये कहना है कि ये जो शिफ्ट हुआ है ऑफ शोरिंग सर्विसेज, अब ऑफ शोरिंग सर्विसेज क्या होती है फ्रेंड, देखिए ऑन शोरिंग का मतलब होता है आप जैसे मान लीजिए अमेरिका की कंपनी है और आप अमेरिका में ही बैठ करके काम कर रहे हैं तो वो ऑन शोरिंग हो गई ना। और ऑफ शोरिंग का मतलब हुआ अमेरिका की कंपनी अगर अपना काम इंडिया में बैठे लोगों से करवाए तो उसे ऑफ शोरिंग कह देते हैं। ओके, तो ये जो ऑफ शोर वाला प्रैक्टिस आई हुई है वो इसी वजह से आई है क्योंकि हमारी जो आईटी या ITES information technology enabled services जो हमारी इंडस्ट्री है वो काफ़ी आगे बढ़ चुकी है। अब जो मेजर कारण है इसका कि मतलब बीपीओ सर्विसेज या आउटसोर्सिंग या फिर जो है वो आ, जो हमने यहाँ पर बात की ऑफशोर वगैरह, ये इसीलिए बढ़ा हुआ है फ्रेंड। उसके पीछे कारण यही है कि advantage of low wage structure, मतलब कहने का एक अमेरिका में अगर कोई व्यक्ति है वो अगर जो है महीने का सात हज़ार डॉलर लेता है उसी काम के लिए, तो वो उसी काम को यदि वो इंडिया में करवाते हैं तो वो आपको तीन हज़ार डॉलर में करवा लेते हैं, तीन हज़ार डॉलर ऑफर करते हैं और हम कर देते हैं क्योंकि हमारा वेज स्ट्रक्चर लो है, है ना। उसी काम को वो सात हज़ार डॉलर में अमेरिका में अमेरिकन व्यक्ति से करवाएंगे, उसी काम को ऑफ शोर में तीन हज़ार डॉलर में दूसरे व्यक्ति से करवा लेंगे सेम लेवल का काम। तो इसीलिए वो उसको पसंद करते हैं कि भाई हमारा कास्ट कटिंग हो गई ना, उनकी आधे आधे पैसे में उनका काम हो गया। तो advantage of low wage structure, flexibility due to time zone differences, साथ ही साथ में फ्लेक्सिबिलिटी भी मिलती है। अब ये फ्लेक्सिबिलिटी कैसे मिलती है वो समझिए। देखिए जब इंडिया में मान लीजिए सुबह के आ, दस बज रहे होंगे तो हो सकता है उस समय अमेरिका में रात के चार बज रहे हों, फॉर एग्जांपल समझ लीजिए, मैं एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूँ आपको, रात के चार बज रहे हैं अमेरिका में, उस समय हमारे देश में सुबह के दस बज रहे हैं। तो अब क्या होगा कि अगर जो है जैसे अमेरिका में कोई व्यक्ति होगा तो वो इस समय सो रहा होगा चार बजे के अराउंड में, लेकिन इंडिया में वो उसी कंपनी के लोग इंडिया में अगर काम कर रहे हैं तो वो इस समय जग रहे हैं। तो एक तरीके से टाइम जोन डिफरेंस होने की वजह से वो कंपनी चौबीस घंटे अवेलेबल है। जब तक वहाँ दिन है, यूनाइटेड स्टेट में जब तक दिन है वहाँ पर अमेरिका के लोग काम कर रहे हैं, और जब वहाँ रात हुई तो इंडिया वाले लोग काम कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर के ट्वेंटी फोर आवर्स हमारी अवेलेबिलिटी हो गई उस कंपनी के लिए। Access access to larger and better talent pool, है ना। साथ ही साथ में उनको एक मतलब इंडिया में अभी जो एज ग्रुप है पच्चीस से पैंतीस साल की एज में बहुत ज़्यादा लोग हैं, तो जो टैलेंट जोन मतलब जो हमारा टैलेंट पूल है एक तरीके से वो काफ़ी बड़ा है और काफ़ी बेटर स्थिति में है हमारे। अगर ऐसा ना होता तो हमारे ये जो माइक्रोसॉफ्ट या गूगल के जो सीईओ हैं वो इंडियन ना होते। तो टैलेंट पूल जो है हमारा बहुत अच्छा है और बहुत ही बड़ा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। उसके बाद में provide globally active companies India as ideal place to look for offshoring services. तो इन सभी वजहों से, इन सभी वजहों से जितनी भी ग्लोबली एक्टिव कंपनी थी, ग्लोबली एक्टिव मतलब जो दुनिया भर में बिजनेस करती हैं उन कंपनियों के लिए इंडिया एक आदर्श स्थान बन गया, एक ऐसा आदर्श प्लेस बन गया है जहाँ पर कि वो ऑफशोर सर्विस को लेना चाहेंगे। ऑफशोर सर्विस का मतलब अमेरिका की कंपनी इंडिया से काम करवाए, फ्रांस की कंपनी इंडिया से काम करवाए, तो उसे ऑफशोर सर्विसेज कहते हैं। तो ये थी असली वजह जिसकी वजह से आईटी सेक्टर जो है बूम कर पाया है। In the last three decade, पिछले तीस वर्षों में India, Indian IT, information technology और information technology enabled services industry has contributed significantly to Indian economic growth in terms of GDP, foreign exchange earning and employment generation. तो पिछले तीस वर्षों में अगर देखा जाए तो जो आईटी इंडस्ट्री है उसने बहुत ज़्यादा अच्छा रोल अदा किया है, बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है इकोनॉमिक ग्रोथ में। अगर जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भी फॉरेन एक्सचेंज जो कमा करके हमारे देश में भेजा है, अगर कोई व्यक्ति अमेरिका में काम कर रहा है, तीन हज़ार डॉलर कमाता है, मान लीजिए दो हज़ार डॉलर खर्चा करता है, तो बाकी का एक हज़ार डॉलर अपने घर भेजता है, तो ये फॉरेन एक्सचेंज की अर्निंग भी हमको होती है। साथ ही साथ जॉब अपॉर्चुनिटी मिली है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी हो रहा है। भाई विदेशी लोग अगर हमसे अमेरिकन, फ्रांस, जर्मनी, किसी भी देश के लोग अगर हमारे लोगों से काम करवा रहे हैं तो उनको नौकरी मिल रही है, हमारे देश के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है। Indian IT services sector contribution to the country GDP has been steadily increasing. तो ये कह रहे हैं कि जो आईटी सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है वो धीरे धीरे बढ़ ही रहा है, ये घट नहीं रहा है, स्टेडली इंक्रीज ही करता रहा है हमारे जीडीपी में। India seems to have skipped the stage of development that emphasizes, तो यहाँ पर India seem to have skip the stage of development that emphasizes growth in labour industry, intensive industry with absorption of labour from agriculture sector, जिसे प्राइमरी सेक्टर भी कहते हैं। Still about three fifth of population continue to draw its livelihood from primary sector. तो ये कह रहे हैं कि देखिए जब डेवलपमेंट की बात हुई तो इंडिया को ऐसी इंडस्ट्रीज थी जो कि लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज होती हैं। कुछ काम ऐसे होते हैं जहां पर बहुत ज़्यादा लेबर की ज़रूरत होती है, तो हम उस स्टेज को निपटा चुके हैं, स्किप कर चुके हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास में सरप्लस लेबर अवेलेबल था। सरप्लस लेबर कहाँ अवेलेबल था? एग्रीकल्चर सेक्टर में। लगभग जो है 55 से 54 परसेंट लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में जुटे हुए होते हैं, तो वहाँ पर लेबर हमारे पास अवेलेबल था। उस सरप्लस लेबर को एब्जॉर्ब कर लिया गया जो ये लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज थी, तो इस वजह से हमें लेबर की प्रॉब्लम नहीं हुई है। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में जो सरप्लस लेबर अवेलेबल था, एग्रीकल्चर सेक्टर को प्राइमरी सेक्टर भी कहते हैं, जो सरप्लस लेबर यहाँ पर अवेलेबल था उसको ऑब्जर्व करके हमने जो लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री थी उसको आगे बढ़ा दिया, खड़ा कर दिया है। अभी भी तीन बटे पाँच पॉपुलेशन, लगभग सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन जो है वो अपना लाइवलीहुड, जो कमाई का जरिया है उसका, वो प्राइमरी सेक्टर ही है अभी भी। ठीक है, तो ये बातें हमें समझ में आ गई। प्राइमरी सेक्टर एग्रीकल्चर सेक्टर कहते हैं, पूछा जाता है क्वेश्चन। ओके, तो यहाँ पर अगर हम एक बार फिर से बात कर लें अगर ये यहाँ तक बात हो गई थी, ठीक है। तो प्राइवेट सेक्टर आया, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ गया, जिसकी वजह से कंपटीशन बढ़ा, ठीक है, और सर्विस सेक्टर में बहुत ज़्यादा चेंजेज हुए। अगर देखा जाए तो जैसे एग्जांपल के लिए टेलीफोन पहले एक लग्जरी हुआ करती थी, कस्टमर को लाइन में लगना पड़ता था कई वर्षों तक, तब जाके उसको कनेक्शन मिलना था, लेकिन अब वो डिमांड पर मिल जाता है। ओके, मोबाइल फ़ोन जो है वो मतलब बहुत ही सोसाइटी के बहुत छोटे तबके के लोगों तक पहुँच चुका है और इसने जो है मेन स्ट्रीम से लोगों को जोड़ने में, इंटीग्रेट करने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ है। साथ ही साथ में हमारे देश की IT industry, information technology sector या फिर IT enabled service, IT information technology and enabled services जो सेक्टर था वो उसने काफ़ी बूम किया। इसी वजह से हम ग्लोबल हब के तौर पर उभरे हैं बीपीओ केपीओ सर्विस में दुनिया के लिए। बीपीओ होता है बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, केपीओ होता है नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग। और ये शिफ्ट इन पैटर्न हुआ जिसकी वजह से ऑफशोर सर्विसेज के लिए भी हम, हमें मतलब जो है दुनिया के कंपनियों ने चुना। ऑफशोर सर्विसेज क्या होती हैं वो मैंने आपको बता दिया। अगर फ्रांस की कंपनी इंडिया से अपना काम करवाती है तो उसे ऑफशोर कहते हैं। और ऐसा एडवांटेज क्यों मिला? क्योंकि हमारा जो लेबर कॉस्ट है वो कम है, लो वेज स्ट्रक्चर है हमारा, फ्लेक्सिबिलिटी टाइम जोन में डिफरेंस होने के वजह से फ्लेक्सिबिलिटी है, वो भी मैंने आपको समझा दिया है। हमारा जो टैलेंट पूल है वो काफ़ी अच्छा है और काफ़ी बड़ा है, जिसकी वजह से अच्छे अच्छे एम्प्लॉय मिल जाते हैं। इसकी वजह से जो भी दुनिया भर में एक्टिव कंपनीज हैं यानी ग्लोबली एक्टिव कंपनीज को इंडिया जो है एक अच्छा प्लेस लगा ताकि वो अपनी ऑफशोर सर्विसेज को स्टार्ट कर सके। पिछले तीन दशक में, पिछले तीस वर्षों में आईटी जो इंडस्ट्री है उसने जीडीपी में ग्रोथ में बहुत ज़्यादा योगदान दिया है, फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग में योगदान दिया है और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में भी योगदान दिया हुआ है। ओके, इंडिया का आईटी सेक्टर जो है उसका कंट्रीब्यूशन धीरे-धीरे बढ़ता ही जा रहा है, अभी भी बढ़ ही रहा है। यहाँ पर यह भी बात इन्होंने कही कि जो लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री थी वहाँ पर लेबर की सप्लाई कहाँ से की गई, तो प्राइमरी सेक्टर यानी एग्रीकल्चर सेक्टर में जो सरप्लस लेबर थे उनको ऑब्जर्व कर लिया गया, उनको वहाँ यूज कर लिया गया। लेकिन फिर भी तीन बटे पाँच जो पॉपुलेशन है, थ्री अपान फाइव यानी थ्री फिफ्थ जो पॉपुलेशन है वो अपना लाइवलीहुड अभी भी प्राइमरी सेक्टर से ही कमाती है। अब थोड़ी सी बात यहाँ पर करेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या-क्या इंप्रूवमेंट करने की कोशिश की गई है। तो various improvement done by government like measures relating to free movement of agriculture commodity. तो गवर्नमेंट ने क्या करने की कोशिश की कि जो एग्रीकल्चर कमोडिटीज हैं उनका फ्री मूवमेंट हो जाए, उसके लिए जो भी करना पड़ा वो किया। APMC act permitting farmer to bypass the mandatory requirement of sale in regulated market, ठीक है। साथ ही साथ में एपीएमसी एक्ट लाया गया। अभी हम देख लेंगे एपीएमसी एक्ट क्या होता है, या देख लीजिए यहाँ पर होगा। एपीएमसी एक्ट होता है agriculture produce market committee, agricultural produce market committee. तो एपीएमसी एक्ट लाया गया that permitted farmer to bypass the mandatory requirement to sell in regulatory market. तो रेगुलेटेड मार्केट में ही बेचे किसान, ऐसा जरूरी नहीं है, इस रिक्वायरमेंट को बाईपास करने का प्रोविजन किया गया एपीएमसी एक्ट में। And relaxation of restriction under essential commodity act 1955 along with the introduction of future trading brought major changes in the pricing mechanism. तो रिलैक्सेशन दिया गया, जो रिस्ट्रिक्शन लगे थे एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के तहत। एसेंशियल कमोडिटी एक्ट ये होता है कि अगर कोई चीज़ एसेंशियल कमोडिटी है तो उसको जो है आ, मतलब आप एक्सपोर्ट आसानी से नहीं कर सकते हैं, उस पर रिस्ट्रिक्शन लग जाती है, तो उसमें भी रिलैक्सेशन दिया गया था। उसके बाद में फ्यूचर ट्रेडिंग का ऑप्शन लेकर के आया गया, यानी अब कमोडिटी में भी ट्रेडिंग होती है, कमोडिटी में भी, यानी गेहूँ, चावल और जो है कापर, टिन, इन सब पर भी जो कमोडिटीज़ हैं फ्रेंड्स, उन पर भी फ्यूचर ट्रेडिंग होती है, जिसकी वजह से मेजर चेंजेस जो है प्राइस मैकेनिज्म में हो गए हैं। तो ये सारे काम जो है गवर्नमेंट ने किए हुए हैं। थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं एपीएमसी एक्ट 2003 के बारे में। The government of India designed model agriculture produce market committee act in 2003 as first attempt to bring reform in agriculture market. तो एग्रीकल्चर मार्केट में चेंज लाने के लिए एपीएमसी एक्ट 2003 में लाया गया था और इन्होंने क्या क्या करने की कोशिश की, new market channel other than APMC market. तो जो एपीएमसी यानी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट कमेटी के अलावा और भी नई मार्केट चैनल बनाए गए, प्राइवेट होलसेल मार्केट बनाई गई, डायरेक्ट परचेज करने का ऑप्शन दिया गया, a contract for buyers and farmer का। तो ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल करवाई गई थी एपीएमसी एक्ट 2003 में। इसको फ्रेंड्स यहाँ पर जानने की सिर्फ आपको चूँकि एपीएमसी एक्ट है तो कभी फुल फॉर्म पूछ लिया जाए तो उसके लिए बताया हुआ है, थोड़ा सा जान लेते हैं तो अच्छा रहता है, अदरवाइज एपीएमसी एक्ट मैं यहाँ पर कह देता इट वाज डन, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के बारे में मैंने ज़्यादा नहीं बताया, पर इसको भी समझ लीजिए कि एसेंशियल एक्टिविटी कमोडिटी का मतलब ऐसी कमोडिटी अगर किसी कमोडिटी को सरकार एसेंशियल घोषित कर देती है तो आपको उसको एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। जैसे बीच बीच में अगर ध्यान हो आपको, कोविड की जो दवाइयाँ थी उनको एसेंशियल कमोडिटी घोषित कर दिया गया था, तो उस केस में अब उन कोविड कोविड की जो दवाइयाँ थी उनको आप विदेश में एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। तो ये था उसके बारे में। एक, एक और है जो है सितंबर 2015 में एफएमसी जो थी फॉरवर्ड मार्केट कमीशन, इसको मर्ज कर दिया गया था सेबी में। ये मतलब बुक में नहीं है लेकिन ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था, काफ़ी पुरानी न्यूज़ है लेकिन फिर भी एबीएम का जो पिछली बार का पेपर था दो हज़ार, दिसंबर दो, सितंबर 2021 का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो एफएमसी मार्केट थी, फॉरवर्ड मार्केट कमीशन मार्केट को किसमें मर्ज किया गया था। तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे सेबी में मर्ज किया गया था। तो कई बार ऐसे बातें पूछ लेते हैं, चूँकि हम यहाँ पर फ्यूचर्स मार्केट वगैरह की बात कर रहे हैं ना, इसलिए मैंने यहाँ पर इसकी चर्चा कर दी। जो फ्यूचर ट्रेडिंग होती थी, फ्यूचर ट्रेडिंग वो आपकी एफएमसी में होती थी पहले, है ना। फॉरवर्ड मार्केट जो कमीशन था यही देखता था, जो कमोडिटी की ट्रेडिंग थी उसको धीरे से उठा करके उन्होंने सेबी में मर्ज कर दिया, ठीक है। Bank in association with professionally managed godowns extended credit to farmers against warehouse receipt. तो बैंकों ने क्या किया कि जो गोदाम थे अगर वहाँ पर आपने सामान रख दिया है और उनकी रिसिट ले आते हैं या ई रिसिट ले आते हैं तो उसके बदले में किसानों को लोन दिया जाता है। अगर आपने प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग पढ़ी हो तो वहाँ पर यह बात बताई जाती है कि अगर वेयर हाउस की ओरिजिनल रिसिट है तो कितना लोन दे सकते हैं और अगर ई रिसिट है तो उस केस में कितना लोन दे सकते हैं।
है। Large consumer goods company directly source agriculture produce from farmers. तो जो बड़ी कंज्यूमर गुड्स की मतलब मैन्युफैक्चरर कंपनीज थी, उन्होंने सीधे सीधे फार्मर्स से जो है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस खरीदना शुरू कर दिया। जैसे जो चिप्स बनाने वाली कंपनियाँ होती हैं उन्होंने पोटैटो परचेज करना, जो सॉस बनाने वाली कंपनियाँ होती हैं उन्होंने टमाटो खरीदना शुरू कर दिया। तो इसलिए टमाटर और जो भी गुड्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, कंज्यूमर गुड्स जो बनाती हैं, तो उन्होंने फार्मर से सीधे डील करनी शुरू कर दी। Okay, with economic growth and rising disposable income the consumption basket has change significantly. तो मतलब जैसे जैसे हमारे देश की इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है, डिस्पोजेबल इनकम बढ़ी है हमारी, मतलब डिस्पोजेबल इनकम वो होती है जिसे आप खर्च कर सको। अगर आप साठ हज़ार रुपये कमा रहे हो और उसमें से चालीस हज़ार रुपये आपका ऑटोमेटिकली खर्च हो जाता है ई एम आई और ये सारा ट्यूशन फीस वगैरह सारे में, तो जो आपका बीस हज़ार रुपये बचता है ये आपका डिस्पोजेबल इनकम होता है, यानी इसे आप एक्चुअल में खर्च कर सकते हैं। ओके, तो इसकी वजह से कंजम्पशन बास्केट जो था वो भी बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है। मतलब कहने का अगर आप देखो तो पिछले दस साल पंद्रह साल पहले जाओ तो बाइक जो है बहुत कम लोगों के पास होती थी और कार बहुत ही कम लोगों के पास होती थी। लेकिन अभी जो है जिन लोगों के पास में बाइक हुआ करती थी अब वो कार के मालिक हैं, जिनके पास कार हुआ करती थी वो अब लग्जरी कार के मालिक हैं। मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है हमारे देश में। इसकी वजह से क्या होता है, कंजम्पशन बास्केट बदलता जाता है। जैसे हम पहले मिनरल वाटर उतना नहीं प्रेफर करते थे, लेकिन अभी करंट टाइम पे मिनरल वाटर प्रेफर कर रहे हैं। और हो सकता है अभी हम ऑक्सीजन जो है परचेज नहीं करते हैं, लेकिन जो हालात हमारे चल रहे हैं उस हिसाब से हो सकता है कि कल को ऑक्सीजन भी बेची जाए और हमें खरीद करके उसे, मतलब जैसे हम मिनरल वाटर परचेज करते हैं वैसे ही ऑक्सीजन परचेज करना शुरू कर दें। ओके, तो growing demand for milk, poultry products and horticulture products has induced substantial diversification towards allied activities which now account for nearly three fifth of total primary sector output. तो ये कह रहे हैं कि जो मिल्क की डिमांड बढ़ी है, यानी दूध की जो है डिमांड बढ़ी हुई है, पोल्ट्री प्रोडक्ट मुर्गी पालन जो होता है उसके प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ी हुई है, हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर में बागवानी जो आपका फल वगैरह होता है उनसे रिलेटेड प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ी है, जिसकी वजह से एलाइड एक्टिविटीज़ में डाइवर्सिफिकेशन आया हो। मतलब कहने का किसान खेती तो कर ही रहा है, साथ ही साथ में वो एलाइड एक्टिविटीज़ में जुटा हुआ है। एलाइड एक्टिविटीज़ क्या कौन कौन सी हैं? मिल्क का प्रोडक्शन हो गया, दुग्ध पालन मतलब जो है दुग्ध उत्पादन, पोल्ट्री फार्म अंडा उत्पादन हो गया एक तरीके से, हॉर्टिकल्चर बागवानी हो गई आपकी। तो ये सभी एलाइड एक्टिविटीज़ में जो आपका सुअर पालन होता है, मधुमक्खी पालन होता है, है ना, ये सारी चीज़ें आपका एलाइड एक्टिविटीज़ में आती हैं। तो ये अभी भी जो है मतलब अब ये क्या हो रहा है कि थ्री फिफ्थ यानी तीन बटा पाँच जो है, यानी लगभग सिक्सटी परसेंट जो है प्राइमरी सेक्टर में, यानी कि चालीस परसेंट खेती होती है और साठ परसेंट जो काम होता है फ्रेंड्स वो थ्री फिफ्थ काम जो है वो इसी ये जो एलाइड एक्टिविटीज़ हैं उनसे ही प्रोडक्शन निकल करके आता है या जो आउटपुट आता है वो इनसे आता है। ठीक है तो ये लेक्चर यहाँ पर ही अपना एंड होता है। एक बार फिर से हम आपको ये दे, दे, बता देते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर वाला फिर से देख लीजिए दो मिनट में। वेरियस इंप्रूवमेंट जो गवर्नमेंट के द्वारा लाए गए एग्रीकल्चर सेक्टर को इंप्रूव करने के लिए, उनमें क्या था, एग्रीकल्चर जो कमोडिटीज का उसका फ्रीली मूवमेंट हो, कोई रोक टोक ना लगे, पुलिस वाले जहाँ पाए वहीं रोक ना लें, ऐसा नहीं होना चाहिए। एपीएमसी एक्ट लाया गया ताकि फार्मर्स को ये ज़रूरी ना रह जाए कि वो रेगुलेटेड मार्केट में ही सेल करे, यानी कि सिर्फ मंडियों में सेल होगा ऐसा ज़रूरी ना रहे, उसके लिए एपीएमसी एक्ट लाया गया। उसके बाद में एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955 में भी रिलैक्सेशन लाया गया ताकि हम सभी जो कमोडिटीज़ हैं उनको जो है एक्सपोर्ट कर सके, विदेशों में बेच सके, ज़्यादा अच्छा पैसा कमा सके। साथ ही साथ में फ्यूचर ट्रेडिंग का भी ऑप्शन लाया गया ताकि प्राइस में भी चेंजेस आए, फ्यूचर में ट्रेडिंग हो, फ्यूचर ट्रेडिंग की जाएगी, तो कमोडिटी पर भी ट्रेडिंग शुरू की गई। एपीएमसी एक्ट 2003 में आया था और इसका फुल फॉर्म केवल जान लीजिए, agriculture produce market committee act 2003। Okay, उसके बाद में जो एफएमसी था, फॉरवर्ड मार्केट कमीशन, इसको मर्ज कर दिया गया था किसमें, सेबी में मर्ज कर दिया गया था। उसके बाद में बैंकों ने भी वेयर हाउस रिसिप्ट के आधार पर गोदाम में रखे हुआ, गोदाम में जो भी सामान रखा हुआ है उसके आधार पर, मान लीजिए गेहूँ अनाज वगैरह रख दिया आपने, उसकी जो रसीद लेकर के आते हैं तो उसके अगेंस्ट में बैंक लोन दे सकते हैं, देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, उसके बाद में जो लार्ज कंज्यूमर गुड मैन्युफै मतलब कंपनियां थी जो मतलब जो है कंज्यूमर गुड्स बनाती थी, उन्होंने फार्मर से डायरेक्ट परचेज करना शुरू कर दिया। हमारे देश में इकोनॉमिक ग्रोथ और राइजिंग डिस्पोजेबल इनकम की वजह से जो कंजम्पशन बास्केट है वो भी चेंज हुई है। ओके, उसके बाद में जो एलाइड एक्टिविटीज़ हैं उनमें भी ज़्यादा जोर दिया गया है। तीन बटे पाँच पार्ट जो टोटल प्रोडक्ट है, जो टोटल आउटपुट है एग्रीकल्चर सेक्टर का या प्राइमरी सेक्टर का, उसका तीन बटा पाँच भाग एलाइड एक्टिविटीज़ से आता है। एलाइड एक्टिविटीज़ में आपका milk production, poultry production, horticulture products वगैरह ये सब आते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो इसी के साथ में फ्रेंड्स हमारा ये लेक्चर खत्म होता है। आई होप आपको पसंद आया होगा। Thank you so much.